दोस्तों, हमारी इस दुनिया में ऐसी अनसुलझी रहस्यमयी बातें होती रहती हैं जिसका जवाब किसी के पास नहीं होता। आज हम आपके लिए इतिहास में दर्ज कुछ ऐसी रहस्यमयी घटनाओं को लेकर आए हैं जिसके बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते। तो चलिए शुरू करते हैं और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें।
नंबर 5, डांसिंग प्लेग, एक अजीब महामारी। दोस्तों, आज हम कोरोना जैसी महामारी से लड़ रहे हैं और साथ ही आप लोगों ने स्वाइन फ्लू और स्पेनिश फ्लू के बारे में ज़रूर सुना होगा, परंतु आज हम आपको इतिहास में फैली ऐसी महामारी के बारे में बताएंगे जिस महामारी के बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। दरअसल साल 1518 में फ्रांस के स्ट्रासबर्ग शहर में अचानक एक महिला ने नाचना शुरू कर दिया। कई दिनों के बाद भी वह महिला ऐसे ही नाचती रही और देखते ही देखते एक सप्ताह के अंदर करीब 100 और लोगों को नाचने की तलब लग गई। लोगों को नहीं पता था कि अचानक यह सब क्यों नाच रहे हैं। उस वक्त वहाँ के अधिकारियों को लगा कि इस बीमारी का इलाज भी नाचने से ही होगा। उन लोगों को एक अलग हॉल में ले जाया गया और उस हॉल में उनका नाचना जारी रखने के लिए वहाँ बांसुरी और ड्रम बजाने वालों की व्यवस्था की गई। पेशेवर नर्तकों को पैसे दिए गए ताकि उनका नाचने का हौसला बना रहे, परंतु कुछ ही दिनों में लोगों की जान जानी शुरू हो गई और उनको स्वास्थ्य केंद्र न ले जाने की भूल उन अधिकारियों पर भारी पड़ी, इसलिए उनको ट्रकों में भरकर स्वास्थ्य केंद्र ले जाना पड़ा। 2 महीने बाद यह महामारी खत्म होना शुरू हुई, मगर यह पहली बार नहीं था कि यूरोप में इस तरह की महामारी फैली हो। इससे पहले और बाद में भी ऐसी घटनाएं घटी, परंतु इससे जुड़े दस्तावेजों में कुछ खास जानकारी नहीं है और यह रोग कैसे फैला इसका रहस्य अभी तक अनसुलझा है। नंबर 4, सिरपुर में मिले एलियन होने के सबूत। दोस्तों, आपने कोई मिल गया फिल्म अगर देखी होगी तो आपके मन में यह सवाल ज़रूर आया होगा कि एलियन यानी दूसरे ग्रह के जीव सच में होते हैं या यह सिर्फ एक काल्पनिक संकल्पना है। तो आज हम आपको हमारे भारत के छत्तीसगढ़ के सिरपुर में मिले एलियन के कुछ चौंकाने वाले सबूतों के बारे में बताएंगे। दरअसल बात ऐसी है, सिरपुर के पास बाजार क्षेत्र में करीब 2600 वर्ष पुरानी पकाई हुई मिट्टी के पुतले उत्खनन में मिले। वरिष्ठ पुरातत्वविद डॉक्टर अरुण शर्मा का कहना है कि इन पुतलों को सामान्य खिलौना नहीं कहा जा सकता।
इनमें से कुछ ऐसे हैं जो पाश्चात्य देशों में मिले एलियंस के नाम से विख्यात मूर्तियों के ही समान हैं। कुछ मूर्तियों के चेहरे और मास्क में इतनी समानता है कि यकीन नहीं होता 2600 वर्ष पहले सिरपुर के कलाकारों ने इन्हें बनाया हो। डॉक्टर शर्मा कहते हैं, पाश्चात्य पुरातत्वी वैज्ञानिकों को यह मूर्तियाँ दिखाई गई तो वह यह देखकर हैरान थे कि विदेशों में मिली मूर्तियाँ और सिरपुर में मिली मूर्तियों में 100% समानता है। यह देखकर उनका कहना था कि जब तक मूर्तियाँ बनाने वाले कारीगरों ने एलियंस को ना देखा हो तब तक उनके चेहरे में इतनी समानता नहीं आ सकती। नंबर 3, कुलधारा भूतों से पीड़ित गांव। दोस्तों, आप में से कितने लोग हैं जो भूत प्रेत में मानते हैं? कुछ लोग यह कहेंगे कि यह सब काल्पनिक होता है, पर किसी भी बात को सिरे से नकार देना बेवकूफ़ी होती है। दुनिया में बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जिसे कोई समझ नहीं पाया और इनमें से ही एक भूतों की संकल्पना है। हम आपको आज ऐसी घटना के बारे में बताएंगे जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। दोस्तों, यह कहानी है कुलधारा गांव की। दरअसल कुलधारा गांव जैसलमेर के पश्चिम दिशा में 20 किलोमीटर की दूरी पर है। ऐसा कहा जाता है कि 100 साल पहले तक इस गांव में पालीवाल ब्राह्मण रहते थे और कुल इस गांव में रहने वाले लोगों की संख्या 1500 थी। और एक दिन अचानक रात में यह गांव एकदम से खाली हो गया। किसी को कानों कान खबर नहीं थी कि आखिर यहाँ के लोग कहाँ गए और क्यों गए। वहाँ के आसपास के गांव के लोगों का मानना था कि दुष्ट शासक सलीम सिंह और उसके लगाए हुए लगान की वजह से लोग गांव छोड़कर चले गए। परंतु वह तो चले गए, पर कभी न खत्म होने वाले अनसुलझे रहस्य यहाँ छोड़ गए। ऐसा माना जाता है कि वह गांव छोड़कर जाते वक्त गांव को एक श्राप भी देकर गए। उस घटना के बाद जो भी उस गांव में रहने को जाता उसकी रहस्यमय तरीके से मौत हो जाती। इसी वजह से 100 साल बीत जाने के बाद भी यह गांव नहीं बस पाया है। नंबर 2, जैसन पैजेट की रहस्यमयी घटना। दोस्तों, हम सब बचपन में अजीब चीज़ों के बारे में सोचते हैं, जैसे हम सब उड़ने लगे तो, और एक पढ़ाई में कमज़ोर बच्चा यह सोचता है कि वह अचानक से अगर बुद्धिमान हो जाए तो कितना मज़ा आ जाएगा। तो आज हम ऐसी घटना आपको बताने जा रहे हैं जिससे ऐसा लगता है कि एक छोटे बच्चे की अजीब काल्पनिक दुनिया असल दुनिया में तब्दील हो गई हो। आप सोच रहे होंगे हम ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं, तो चलिए जान लेते हैं। दरअसल जैसन पैजेट नाम का एक युवक था जिसका दूर दूर तक मैथमेटिक्स से कुछ लेना देना नहीं था।
यह एक कॉलेज ड्रॉप आउट लड़का था, परंतु 31 वर्षीय यह शख्स सिर पर चोट लगने के कारण रातों रात मैथमेटिकल जीनियस बन गया और वह चुटकियों में गणित के सवालों के जवाब दे देता था। यहाँ तक कि उसे खुद भी नहीं पता था कि वह यह सब कर कैसे पा रहा है। और यह सच में एक रहस्यमय घटना है और इस घटना से हमें पता चलता है कि इंसानी दिमाग अभी भी कितना अनसुलझा है। नंबर 1, हिमालय में मिली रहस्यमयी मम्मी। दोस्तों, किसी भी व्यक्ति की मृत्यु होने के बाद उसका शरीर ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 दिन में डिकम्पोज होना शुरू हो जाता है, लेकिन हिमालय के स्पीति के पास गुहिन नामक एक छोटा सा कस्बा है। इस कस्बे में प्राचीन काल से खुद की मम्मी बनाने की संस्कृति देखने को मिलती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस कस्बे के एक छोटे से कमरे में 500 साल पुरानी मम्मी सुरक्षित करके रखी गई है। लोगों का कहना है कि यह मम्मी 15वीं शताब्दी के महंत सांगा तेंजिन की बताई जाती है, जिसकी त्वचा और सिर के बाल इतने सालों के बाद भी ठीक सही सलामत है। और यह बात काफ़ी आश्चर्यजनक है कि इतने सालों तक आखिर इस मम्मी की त्वचा और सिर के बाल कैसे सलामत रहे।
दोस्तों, इस वीडियो से मिली इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।